उतर परदेश के राय बरेली जीले में अपराद का ग्राफ रुकने का नाम नहीं ले रहा है अभी तीन दिन पूर्म जहां देर रात ओटो चालक वह उसके साथियों ने ओटो में ही एक दिव्यांग यूवती को अपनी हवस का शिकार बना डाला था तो वहीं आज हर्चन पूर्थाना शेतर के गंगा गंज के पास बाग में एक अग्यात यूवती का अध्जला शव मिलने से संसनी फैल गई है शव में यूवती के हाथ पैर रसी से भंदे हुए हैं पहले उसकी हत्या की गई और फिर उसे जलाने का परियास कर उसे छोड़ क भागने की आशंका जताई जा रही है घटना राय बरेली के हर्चन पूर्थाना शेतर की है पुलिस को गंगा गंज स्थित गोपाल धाबे के पास बाग में एक अग्यात यूवती का हाथ पैर बंधा अध्जला शव मिलने की सूचना मिली शव की सूचना मिलने से पुलिस के हाथ पाफ फूल गए पुलिस ने मोके पर पहुचकर घटना स्थल का जायजा लिया और फोरेंसिक टीम को बुला कर जाज परताल शुरू कर दी पूलिस ने बताया कि शव की पहचान अभी तक नहीं हो सकी फिलार घटना की पूरी परताल की जा रही है राय बरेली से समद में पॉलिस ने को बुला के तूरी इचांच कराई गई समदी जंगों से सूचना पराफ की जा रही है सूचना पराफ कोने पूरा गिरू कर रही है ऐसे ही लेटेस्ट परेपाने के लिए बैल आइकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइज शेर आड़ सब्सक्राइब करें धन्यवाद